साथ स्रीकाल तुसी वेख रहे हो पंजाब मेल USA TV एन आराई वर्ड देविच स्वागत मैहा संजीव यश्खणना G20 सम्मिट पूरी दुनिया दी नजर एस दे उत्ते लगी रही 9-10 सेतंबर दो दिन ए मेला एस सम्मिट पारद दी तर्ती दे उत्ते चलदा रहा दुनिया पार देविचों महानतम लीडर सहबान ए देविच पदारे दुनिया दिया समस्यामा दे उत्ते गल बाद होई G20, G21 बन गया क्योंकि साथ एफरीका भी ए देविच शामिल होया 9 सेतंबर नो याने के जिस दिन एस सम्मिट शुरू हों दी है पहली कटना एही वाप पर दी है ते होन साथ एफरीका भी एस पूरे समेलन दा हिस्सा है एस ग्रुप दा हिस्सा है तो खास तरफे ए गल उन चल शामिल शामिल होेँ है के खट्टेया ते की खट्टेया इस मेले दे भी शो दे किन्ना के खרचा होया को न्क खर्चा करने किन्ना के लोड़ पाई शामिल फ़्क आई nue यш वार्य दे विच दे कालबाद है करांगे युनाइटिट स्टेट्स देविच की खास रोड रहा एसी खास तौर्टे फोकस करांगे सो मेरे नाल स्टूडियोस देविच मौजूद में मैडम आशिमा सहानी डिपार्टमेंट ओफ पॉलिटिकल साइंस जिननादी एक्सपर्टीज है इंडियन पॉलिटी एंड इंटरनेशनल रिलेशन्स के एंवी कॉलेज चलंदर तो वल्कम टू एनराई वर्ट में तल्याबाद जी तो तमाम गल्ला हो रही हैंने मोदी साब दा बिहेवियर के दान्दा है केड़े नेता नल के दान्दा बिहेवियर है और उदे अग्गे जाके की नितेज्चे आउन वाले ने इंटरनेशनल रिलेशन्स की बढ़न वाले न चीन दूर रहा है रशिया दूर रहा है इस दा कितना बेनेफिट अमेरिकान होया है और इंडिया दा की फायदा रहा है एदे विच इंडिया एदे जिद्धिया इस सारे सब्मिट दे विच के नहीं जिद्धिया इंडिया अपने कोशना पत्तर दे मताबिक सब्दी सेहमत बनान वेंज काम्याब होया के नहीं होया तमाम तरह नियंग लाहुति हैं पियाने को जे दे नागेटिव जे और पूरा वर्ड मीडिया दे बारे रिपोर्टिंग कर रहे हैं और सब तो पहला सी गहल कराँगे रोल की रहा है युनाइटिड स्टेट्स दाए दे विच अमेरिका दा खास दो ओरते क्योंकि बाइडन साब खास दो ओरते पदा रहे ने एंड वो अक्सर कहें दे ने आई लाव इंडिया और चीन ते रश्या दी एपसेंस ना उनना ने कितना फाइदा उठाया चीन नू कितना के रहा इस तमाम गल्ला उनना दी सारी परफॉर्मेंस दे विच ओंदी आने सब तो पहला थे हैं डिस्क्रस करना चाहांगे कि अमेरिका ने किद्धा इंडिया दी मदद कीती है इस सबिट नू काम्याब करने देविच सबता पहले तन्यवाद मैंनो अपने चैनल ते बुलान ली जिनना भी वर्ल्ड ग्लोबल मीडिया जिनना भी इस ताइम ये आर आल रॉलिंग विद दी नू किता है सिद्धा सिद्धा की हाव ये उस से ने कित्दा मदद किती है और कित्दा उनने फाइदा उठाया देखो एक सिद्धी सद्धी जी गेम चल रहे है ग्लोबल लेवल ते जे मैं एक संटेंस चे सम्झाना हुए जी दुन्या इस ताइम दो हिस्याच वंडी होई है जी चाइनिस अच्ली चाइना और अमेरिका दे वी चिक स्टगल चल रहे है अमेरिकाट दे पिछे वेस्ट भी खड़ खड़ है ठीक है चाइना द ब्रिक सैंट मेरिकादा दा कि है कर गड़ी तवर्ड़ी तयोजी वें इंदी आपिशाए इन्डिया के डामेंने हो आप कर रहे हैं इंडिया नो भी पावर शेरिंग काफी अच्छी मिल रही है संजीब जी पावर शेरिंग बन रही है इत्य गल है कि इंडिया नो दो में पास अपना शेर्श चाहिद है हुँ न्यू यॉयॉक टाइम्स कहनदा है कि अमेरिका ने खास पाइदा उठाया है इस टाइल वार्मी आ है इस चाह olduğunu फिए वहालिक गल twor क्णॉ इस छाल केड़ी में इस चेंद अे चहिए। ढंबॉस कभढ wax शेट किए नियू यू यू उफ्ली टेया है अमेरिका देडी डिपलोमैसी अमेरिका दीडीप स्टेट अमेरिका अवरीजर्टीसिशन को से अमेरिकार थिंगल अवक्षा इन अजने विस्टेम्स टार्ट नाई को आप पो आदाई है प्रिजाए अगल लाथ हो तो है आप से दिख ङो टिख आप रहे है और छो भी टो पुछ पॉलिटिकल लेवलन ऑर निकल के आरे है उदे बेसिस्ते में कह सब दिया कि चाइना दी डीप स्टेट, चाइना दी डिपलोमेसी, चाइना दी पॉलिटीशन, चाइना दी थिंग टैंक शायद थोड़ा जग पिछड गया और जित्ते तक इंडिया था सवाल है, ठीक है, इंडिया ने थे अपने आपनों, मतला तुसे देखो, आज जी ट्वेंटी जे कोई इंडिया दी गल सुन रहा है, इंडिया दी क्रेडिबिलेटी बनी है, उदे पुछे उनना था हाड़ वर्क बड़ा है, इह हाड़ वर्क श काफी कैपबिलिटी जबिलिटी जबिलिटी सारा कुछ शोकेश कर देता, उन टू फ्रंट, फार्मा सेक्टर दुते और गाल्वांच, जिदन उनने चाइना दे अपने अपनों, मतलब जो भी दुनिया दे सामने दिखाया कि हाओ पावर्फुल वियार किसी चाइना भी प काउंटर करना है, लेकिन चाइना नू काउंटर करके तुसी किसे भी देशनों नहीं खडा कर सादे चाइना देखे है, इंडिया ने अपने आपनों पेश किता और अमेरिका नहीं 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 कैश किता, यह जडिक मिस्ट्री सीगिना वंडफुल चाहे दोनों देशान द आजवाब है, आनवले थे हास्ट, डिपलो मैसी दी जदो गाथा लिकी जाएगी, जदो डिपलो मैसी ता लिटरेचर आनवले टाइम, जनरेशन ली रच्या जाएगा, ते यह जडिकर जरूर आएगा, तो अमेरिका हाज बिन वेरी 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 सक्सेस्फूल इन इन्डिया पॉजीशन हना और उन्हों अपने फाइदे चोनने मतलब इस्तमाल किता, काफी वड़ी जित इंडिया दी जितने नजर आई रही है, तुस देखनो सब्द बहले अमेरिकाने कहता कि चाइना है, इस पोईलर, यह फिर दसक दी नहीं खबर चल दी रही कि पता न आई विज़ जोंग बेडि़रेशन निकलेगा निकलेगा है, पूटिन जी नहीं आरे है, घड़ी सिर्फ शी जिंपिंग रही है, मिस्टरी जी बनी रही है, फिर एंड बहले अफिर इन्डिया नहीं टेंशन चाइज ज़पाई, इन्हा नहीं अमेरिकाने की किता, आग ज अब दूमेस्तिक रिजन और लोग उनादीक दो में वाइफ नू कोवीड सी कुछ प्रब्लम्स हो एक तो पांच वैया ती कमाला है रिस लुट पांच ते नौ दिस कमाला है रिस इन दोनों मिलके इर सटेटिंग तेज सेट्टेज ओथो एटून शुरू अनने जड़े जड़ेज जड़े जड़ेज सीटलिंग टेपाते जगोचना नुए यह चाइन नामने लिया चाइन ते ने लिया गाया पर जड़ेज अनना साओथ चाइना सीदी गाल कर दे ती जड चीन देनार और अमेरिका दे पॉइंट आप यू तो जदो ए सारी जमात पैठ दी है डिसकस करना वास्ते जदो शुरू हो चुका है जी 20 दा डिसकशन दा सारा दौर ता युक्रेन और रश्या दी वार नो लेके एक पैराग्राफ रखना चाहन दे सी गे और उस पैराग्रा इस गाल दे उते राजी होया कि इस पैराग्राफ नो ना रख्या जाए और सौफ्ट लैंग्विज यूस कीती गई है और यूक्रेन और रश्या दे वार नो लेके हाला के यूक्रेन ने इस गाल नो पसंद नहीं किता पर रश्या दी जड़ी न्यूज एजंसी है आर्टी उसने खास्त और तियदा जुकर कीता है कि इंडिया इस सक्सेस्फूल के उन्हें सौफ्ट लैंग्विज इस्तिमाल करवा के रश्या नो इक तरहना सपोर्ट कीता है और वेस्ट पूरा इस गाल देना एग्री कीता है वट यू से के चीन दी जित क्योंकि चीन ते रश्या और खुल दी है वेस्ट दी खुल दी है अमर्का दी और या फिर इंडिया अपना पॉइंट मनवांड विच सुक्सेस्फूल रहा है त्री अंग्ल्स बंदे है जो तुसी कह रहे है ना इस इस अपरेंटली वट अपरेंटली वट अप्यल्स तू बी इंदा दिख रहा है यह एडिया आप बन्दा हो वेगा टार आपव एड़ और देख रहा है यह जहाँ वी झाल मवेंदा है को जिख रहा है एंग्ल्स थाल यह समय्व दाइव है जा से पारत मनवांच श जा रहा है दो सित्व कर्सारी जासे इंडिया व्यांग्छ नहसे तुसे कहीं लिगए अमेरिका ने अमेरिका मनवांचिक हो गया यह रशिया करवांचि हो गया नहीं इदे अंदरो एक एक इंडिकेशन निकल के आ रहा है कि शायद हून युक्रेन ते रशिया दे वारली अंदरो अंदरी विल्डप हो रहा है यदा शायद एंड नस्दीग है तो स्टॉप इत हाई मैं गलत हो सकती है मेरी अब्जरवेशन है जो तुसी हुन सारा कुछ क्या हो तो सबनु नजर आरे सबनु समझ आरे बट एक इसारा है आनवली पॉलिटिक्स था ठीक है हुन तुसी तेखो जेड़ तुसी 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 देखो टूड़ साब जिदो चले उनना भी कि मैं जी एशु रहा हुन मोस्ट अब वेस्टन मीडिया दी यही रिपोर्टिंग सिगी कि जी जॉई टेकलरेशन चुछ प्रॉल्म आ सक दिये राइट क्योंकि अग युक्रेन जड अग्रेसर स्टेट कोशित करना पाएगा ठीक है पिछला जड़ा जड़ा बाली समध सिगा उदे चुछ बड़ी स्रिक्क लांगवज यूज हो इसे सारे मीडिया वले कहरे ने बट एदे वीच उनना ने रश्या नो टच नी किता जड़ी इंडिया दे वालो ठीक इंडिय नहीं किता गया जी या वाइड किता गया ते टीम्वक है इंडिया दा यॉरप यॉर्पन यूनियन दा वेस्ट दा अमेरिका दा ठीक है कि इननु कैन दे पॉलिटिक्स कि सारे नु मना लिया से और मेभी ओ दिन दूर नी शायद वार खातम हों दिया गला होनिया शुरू ह युजिए जी घएडर शायद वर घरन होटोर 뭐 जो पॉरूर्थ य९विया एक क्योंकि नमीक इंट फ्लीटफ़ॉरु मैं उर्छ इन यूर्प गीम्टी युजरू होई उर जी हृईक्नि़ॉर्जिपले गोर पायद अचा मॱल कर दा है और हर कंट्री अपना और अपना 뭔 साब्दा पला सोचते पहें और इस करके वन एर्थ, वन फ्यूचर, वन फैमिली एसी लेके चल दे हां जो साड़ा मौट हो रहा है इस सारे समिट दा सो उदेवेच देख्या जावे के हर कंट्री वस्ते विन-विन सिच्वेशन भी होए और सब दा पढ़ा भी होजवे और सब नुँ फायदा भी होजवे तो एकनॉमिक कंडीशन की रही है क्योंके ए अफ्टर ओल इस एकनॉमिक प्लेटफोर्म की पूरी वर्ड एकॉन्वी नुँ फायदा होन वाड़ा इन्ना पैसा खर्चिया इन्ना समा लगाया एन्नी एनर्जी लगाई नओ वाट इस दा आउटकम एक सेंगल क्वेश्चिन एक साथे इंडिया चिपा जंचल दना आप ही बिगाड़े आप ही सवारे अच्छा रब नु कहने आप ही इस टो शुट एकनौमी किषम इस्वे झूपध वर्ट रहए इस्वा श्रच वाड़ा जय आप ही इस्वेश्य प्रफुड पहूर रहे इस्वेश्य धिष्यायगे प्रोब्लम बहुत पोरी इस्वेश्य एक्पितो साथे थे बहुते हैं अज बहुता सानु कोई प्रोब और जड़े रश्या और युक्रीन दी वार्दे करके जड़े ग्रेंज अफ्रिका तक नहीं पांच पारे से के ओनु हाल करन दी कोशिश किती गई और रिक्वेस्ट किती गई है कि रश्या जहाजानु ना रोके या किसी तरह भी जड़े ग्रेंज सप्लाई है उदे ते कोई प्रॉब्लम ना आवे देखो जिदो सदा पेट पर रहाया होगा कि सदावी एकनॉमिक्स ने फेर चलना है तो नमबर वां ते हसी ए देख लैने है नाव एकनॉमिक्स जह सी देखे आई-म-फ दे एम-डी आए होई सिगे यू नो अपने बंगा साब सिगे अजे बंगा ज एक कंसेंसेज डिवेलप होया कि असी कि में यूनो एक आम आदमी तक पॉंचिये और जड़ा की इंडिया ने रस्ता दिखाए कि ग्लोबल साउथ एक ऐसा जरिया है जेदे थुरू आम आदमीनों एकनॉमिक फायता हो सकता है फेर उनने की किता कि जड़ी आफ्रिकन यून अधर आफ्रिकन यूनियन इस नाव पार्ट ऑफ जी ट्वेंटी हना हजे जी ट्वेंटी वान ओफिशली ए नहीं आया बट आई दो आएगा कि नहीं आएगा बट दन आफ्रिका इस पाट अफ दिस हून एदा एकनॉमिक अनेक्शन की है पहले कि उन एक पहले एक आफ्रिकान आप प्यास अब्राइब कि आफ्रिकान उसी रॉमिटिरियल डी मार्किट समझे यहां सी उन अधे मिनरल्स पिछे अरे फिर देयां राइट ऑफ यहां असी एक्स्प्लोईट ही टे असी मतलब वेस्टन कंट्रीश पालेशी और हून चाइना चाइना ने भी मुल्क आजने सारे 50-51 दे करीब है ते हुन चाइना नो एह हो जिए जडियां हो सोचेगा हुन उन्हाद जड़ जड़ शोशन है मेरी यह समझ है वो थोड़ी कटेगी मैनी केंदी की जीरो हो जाएगी तीसरी गाले थे होर इंपोर्टन है इस अमेलन दे विच एक खास एंफसिस दिता गया है कि असी करप्शन नो जड़ी की ग्लोबल लेवल दिया उन्हों किदा टैकल करना है करप्शन इस दे बिगेस्ट ऑप्स्टेकल इन एकनोमिक ग्रोथ एकनोमिक एंजिन नुजे को रोकदा है इट इस करप्शन सो एक चीज़े दे चौंदी है बीबीसी दी रिपोर्ट है कि अमेरिका दी मदद देना इंडिया सक्सेस्फुल रहा है अपने आपनों साउथ ग्लोबल दा जो ग्लोबल साउथ दा जो लीडर कोशिद करन दे विच और जिसना के गल कीती जा रही है जिदे विच कांट्री देने ब्राजिल, साउथ अफरिका, इंडोनेजिया दा खास्त ओर्टे सिकर मिल दा है कि ग्लोबल साउथ दा एक लीडर बन दे विच इंडिया कामयाब होया है और इस पासे नु दुनिया तुरी है दुनिया दी सोच तुरी है और एक उंसेट दुनिया दी सोच दा इंडिया दो एक कामयाब ही मिली है इस तुरी है देखो जी ट्वेंटी दे मीटिंग चांद तो पहले ही अमेरिकन वाइट हाउस तो प्रेस रिलीज हो गया सिगा और बाइडन साब ने भी कि असी तो अडे ग्लोबल साउथ ना खड़े हैं मैं अपने पिछले प्रोग्रम बबी अभ्रमीज जीतर आहले मेरिकन आपस्राड लग्लोबल साउथ न खड़ा हो गया कि पता गलोबल साउथ ने कि अश्या इनिस हाऊँ बहुत अख्चा हो गया थी कि अचाल साल ने की कि अ रहले का यह ठीजाने感じ कि घुआ नुकि बुटन साउथ आध अगिंगा जआ हुन मनजिल दूर है अजय रस्ता लंब है हार कोई तो डपा लागार नहीं आंदा है यह हुन टाइम दसेगा कि जड़ी आफरिकन मुल्क है ओ अपने आपनों किद्ध इस चीज विच टाल दिया ने ओ किद्ध अपने आप चेंजिस लेके आंदिया कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कोई दोर आए नहीं है कि अमेरिका वाके ही ग्लोबल साउथ दिना खड़ा हुआ है खड़ा है तो अपने कि अपने कि अपने करीब लेओना चांदे ने और इस बार भी इह कोशिश हो ही है बाइडन सामने जादा वक्त बिताया है मोधी साब नार। और काफी चर्चामा में हुई आने कई मसले आंदे उते हैं और कुछ रिलीज भी हुई आने और कुछ हजे रिलीज नहीं भी हुई आने और बाकी लीडर सहबान भी आये ने आप एक जे वर्सिस करके देखना चाहिए ता बाइडन सामने खास उन्हादा रहा है इस वोगत याराना और नजदीकियां और जस्टिन टूडो दे नाल उनिया नहीं रहियां और बाकी लीडर्स दे नाले नहीं नहीं रहियां ए ए बिहेवियर जो थोड़ा जा लगदा है क सब्सक्राइड जा लुड़ा जांड टीकिंपेक्ट होन वाला इस समय देवेच्च ओर नहीं देख फॉर्न एविड प्रविश्य दे ओर प्रवाशि देखो इंदीया ने इंदीया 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 इस दूड़ा इप्रें वेल्ड शूर इंदीया इस ये इंद्धिक लुए भी इस हैं कि भी लुए श्यूज़ है यारो भी अजरी है। यहारो वोवे आदी है। जुए है। जिए णे अर जा देडिया है। खर्वेंस फेक्टरी ऑफ ग्लोबूमिश फेर टेक्नलोजी यह तुसी फाइव जी लेलो शिक्स जी फाइव जी अधिसा गला हो एफ्या है थीक टेकमेस्ट्री ते आप ही बननी है और अमेरिका थाम एकको एक गोल है अमेरिका विशाद एक और पावर है तेक्नलीच आप अ अमेरिका ते सुपर पावर है, लेकिन जेडा चाइना उनने पैदा किता, उनने चाइना नो दुनिया दे पले दे लई ही पैदा किता सिगा, ताहिए उननु मैनिफेक्ट्रिंग सेंडर अफ दे वल्ड बनाया, इस वोकित भी बाइडन सब कहरे ने का इवांट के चाइना त हुन जेडा इरेजर है, वो है इंडिया, हाँ, ओके, येस, इरेजर, येस, जिदो तुसी गल्तिया नो मतलब, अमेरिका उरेजर नो किसे भी कीमत है, क्योंकि देखो, अमेरिका ने बहुत, 1945 तो बाद, आफ्टर सेकिंड वल्ड वार, ठीक हैं, बहुत लडाईया असी भी अपना पहले सोचाँगे, हाना, ओते, इस, इस इसा हुमन नेचर, इसा हुमन नेचर, और एदे विच तो लगदा है के युनाइट नेशन्स दी जो सिक्योरिटी कॉंसिल है, उदे विच इंडिया नो इक पर्मानेंट सीट मिलनी चाहिए अमेरिका इस दी हमायत क तुसी इस इसा देख एक अडिकल्स कट के लिच एक भी तुसी मेढ्या अडिक इसेस्मेंटी जो करके देखो और ओलार हुनु जैन्वन ओधिक नोट जैन्सेंस बिल्ड़िया है कि ताईपाइस काम में उन्ट इन्ट पार्मानेंट मेंशिप इंडिया है पर्मानेट अग है बटनाव मैंनों लगता है इंडिया ने शाहे थोड़ा बहुता जगा इनों अमेरिका दे देल बनानी शुरू करके प्रापलम पता कि यह दोना दा ट्रस्ट डैफिशंट रहे ऑग दुच्यत है अमेरिका को इन्डिया तो फिर्ट लगता, इन्डिया तो अ sellers ही इंडिया कि इनमेरिका से लगता से लगता, मिनों को इनमेरिका अ बाद उन्धियोद है को इनगए बीज होई प्राइड्ड को इनरू होई लॉकए NING इंट्रेस्ट बने लोकान आजानों देविच के असी अक्सर गाल कर देया है वोमन एंपावमेंट ती और हमेशा देखिया है के वर्ड स्टेज देख दे हुटे मेल्स ही हुने ने फीमेल्स दी उनने गिंती नहीं हुन्दी यह सिरफ इंडिया दी नहीं यह बाकी कंट्री स जिए टोटल ग्लोबल प्रॉबलम है जिदा ग्लोबल साउथ दा विशा है ओधा एक ग्लोबल विशा है के वूमन एंपावर्मेंट और इस जी ट्वेंटी देविच वोमन एंपावर्मेंट खास देखनों मिली है एंड बीग अब फीमेल तुसी किदा देख दियो वोमन देखो हर साल एक रिपोर्ट दुनिया च एक डिकलेर किती जाने जिन्नों ग्लोबल जेंडर गाप रिपोर्ट कंदे मतले पेदेच वोमन दा खास हिसा रिया नहीं I will not agree with it इस पोर्ट देख टूसी जडी मर्जी कंट्री जाय अमेरिका लेलो चाय तोसी ऑस्ट्रेलिया लेलो चाय तोसी इंगलन लेलो पाकिस्तान लेलो ओडिश्य और दूइंग वेरी गुड़ अज़ एस ने एडिगेशन इस वह बंदे और ज़ाग कटिया है एकनॉमिक्स चिभी कट्या है, हेल्थ चिए लेकिस नहीं कट्या है, लेकिस नहीं कट्या है, अगुट पॉलिटिक्स च गब बत वट प्राइघ है, और कैन वले वी कहने चेड़ इजडे सादे इन्टेलेक्टिले कि अटनावनीय बहुत मुश्केल है, बंदेयाने अपने हत दो शाइना दा वन जड़ा सीपक्सी ओतो निकलन दावी बड़ लुवाती है हचे अफिशली होया या नहीं होया यह बाद दी गल्द है अचे वाद दी आपने पस्नालिटी फेर से देख देख देए जिए फिर्टीन अंडे आंडे I don't remember the name Christina something like that फेर गोपीनाथन देप्टीम्ड आंडे ठीके and then we have sheikh Hasina उस्ते लावा जडियां भी women's आयां they have come along with their husband तुसी चाये रिशी सोनक दी वाइफ दी गाल कर लो Indonesian day जड़ी उनना दी वाइफ नाला आए Japanese एउनना दी जड़ी वाइफ नाला आए तुसी प्राइफ नुट जड़ी का एफ दी वाइफ नाला आए भी वाइफ दी जंडर गाप ठीक है दीप्लोमाट्स ची बहुत हो सगदा है women diplomats होन लेकिन विमन हजे उन्निया नजर नहीं आरिया स्क्रियों आपना ही उदेते दब दबाप आया चाहे फिर अमेरिकन पॉलिटिशन और यहां फिर इंडिन पॉलिटिशन हो मच आप सो मुच नीच तो बीड़ा इस इसे करके में पॉइंट चुकिया है के वोमन इंपॉवर्मेंट किनी का गेवदी है इंडिया दा रोल यूएस दा रोल बाकी कंट्रीस दा रोल एवरिफिंग इस पॉजिटिवली अपा देखिया है एदे विच एक चीज जो थोड़ा नेगिटिव होंदा है अल्जजेरा उनना दिया रिपोर्ट्स आई याने और उदे विच एक अलकई गई है के 2024 याने कि Next Year Elections होन वाल याने 2024 इट उस चीजनों सामने रखके अमेरिका ने भी इस चीजनों अकैश किता है और इंडिया नो क्रिटिसाइज करते हुए कहने लगदा ही नहीं है कि ग़र्मिन्ट ओफ इंडिया वलों कीता गया है इता लगदा है रूलिंग पार्टी बीजेपी वलों कीता गया इक इवेंट है और इस इवेंट नो अपने नेक्स्ट इलेक्शन वास्ते कैमपें दी यह तमाम गला हुंदियां पहियां ने, तो इस क्रिटिसिजम लु देखते हुए ए इंडिया और यूएस दी दोस्टी किथे खड़ी है और इंडिया किथे खड़ा है। Okay, well, this should happen, this should happen, this should happen, this has to happen, and this happens. There is a concept called politics of groupism and alliances. अल्जलजीरा ने, कहीं वेस्टे भी प्रेस जड़िया इसी, और ने भी बड़े मुद्दे उठाया है, जद्धा कि दिली छी कुली कॉली कॉलनी उनु घंदे ने, वसंत भी हार्द कोड़ है गी ए अरिया, अधे वुड़न स्काफ होल्डर विच ग्रीन कॉल्टेंस लगा के उननु बंद कर दिता गया, स्ट्रीट दॉग्स नु अटाया गया, और बुल्डोजर्स चलाया गया, यूनु अच्छ रिपोर्टिंग इस बिंदन बादी, इंडिया ने अपनी गरीबी नु लखो दिता के दुनिया मेरी गरीबी ना रेखलवे, यूनु इस बिंदन काफी इनुस पेन हो रही है, बट एदा रिबटल भी आ रहे है, इंडिया रिबटल बेच अधिया रिबटल्स पेले इस बिंदने काउंगा मैं पॉंट भाईंट लूछ भूण तो दियु यू रशिया प्रेस, पर दुख दी गाले है कि, you know, there is a clear-cut demarcation between the two groups. तुसी दीमर्जी है, ज़सी पॉजिटिव गल्ला सुनने तो नो पाता केड़ा चैनल है, तुसी नेगटिव सुननना तामी, तुसी सुननों, लेकिन लोग बड़े इंटेलिजेंट, तौ दोन्नों देखते हैं, and they have started using their brains. कुछ परसंटेज कमी आई है, ज़सी मेडिया थे असली नुट्रल वीवपोंट सिगा, that is missing, तौ जड़े एथिक्स है, जड़े मीडिया थे एथिक्स है, हुन ओ, की मीडिया यदिली रिस्पंसिबला है, नहीं, मिकल्ला मीडिया रिस्पंसिबल नहीं है, एको सिस्टम है ह की एकोनमी दा की फ्यूचर है? बिखो, एदा जड़ी एकोनमी दा फ्यूचर विल डपेंड अपन जड़ी के नहीं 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 डेकलरेशन चे नहीं एक बनानी है, वन रोड वन बेल्ट, यू नहीं नो, कवरिंग इंडिया, एं तन अड ज़ एं जड़े इस्ट प्लियर सब्सक्सक्राइब करें, पर इस अच्राइब चेश्च एक्सम्राइब Marykai अगरें पारी एक्सपारिय ज्डालीड नेपें, इस ऑफिक काईश्पर है। इत्हे हो सगदा है कि जड़ियां में जिन्ह ने डिजिजिन लिया है कैसी यह करना उनों कार्दे जड़े हालात है और शायद डिले करा है यह हो सगदा है नहीं भी हो सगदा कि तो दूसरा पॉइंट है कि यह गता है कि यहां जागा ते यहां प्लेटफ़ॉंब्या विजिन अपार इंद पूरी दुनिया दिल्कर आप मैं पूरी दुनिया नूँ क्योंकि पूरी दुनिया इस वर नार एक्टेडर जड़ी यह दे रश्या थे विच जा रहा है तो ऐ और जिनिया भी एकॉनिस्त दिये तुसी पॉडिक्शन करकर देख लो ओं कि अज्गिश हो रही है वेस्ट देवीच विछ चाइना चाहिन है चाहिना दी एकॉनमी भी बॉछ बॉछ गारा है और अमेरिका दीच क्या जा रही है कि शाएद उन फिर तों रेट ऑफ वेज़ परवड भी इस एक संधर्भ विच इंडियन देड़ प्रामिस्टर रहना ने क्या कि I propose 1G summit virtually in the month of November किसी जो वादा किता दुन्या देनाल दुन्या देनाल G20 प्लाटफॉम आसी किते हड़ा ने जढ़ है वादे जड़े ज़े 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 ज़ादा तरो इकनौमिक ही तन्ह थाँए हना ते लैट आप सी और श्याने कहते है कोशिश करनी चाहिए वादे ब्सक्राइख काम चाह रही है और कोशिश किनी के कामयाब हो रही है तैंक यू सो मच तुसी इस सब्जेक्ट देऊते सानु एंलाइटन की तफ है तैंक यू सो बच मैं और असी अपने दशकानों भी गुजारिश करांगे कि तुसी भी अपने विचार सानु जरूर इन बॉक्स करो और साथा चैनल पंजाब में यूसे टीवी सब्सक्राइब करो थैंक यू सो मच मैं थैंक यू